हेलो फ्रेंज वेल्कम बैक टू मैं चैनल मैं बना रही हूं गुजिया बनाई तो मैं होली के पहले ही थी बट वीडियो डाल नहीं पाई थी वीजी स्टीडियूल के कारण तो आज मैं यहां पर दो तरीके से आपको बनाने बताऊंगी अगर आपके पास मौल्ड है तो आप उससे भी बना सकते हैं उससे और एजी होगा और अगर नहीं है तो आप हाथोंसे भी मौल्ड करके बना सकते हैं यह बिद्कुल एजी बेवे में बन जाता है तो उसके भूनके उसके बाद उसमें सुजी एड़ करूंगी अब इसे अच्छे से रोस्ट कर लेंगे लाइट गोल्डन ब्राउन होने तक ज्यादा गोल्डन नहीं करना है बस एक अच्छा सा सुनहरा कलर आ जाए सुजी में बस उतना तक ही भूनेंगे और ड्राइफ्रूट जो दाल सकते हैं आप डालो और मिठा जितना आपको पसंद है उसको एकॉर्डिंग चीनी और सब को मिला लेंगे यहां पर मैं थोड़ा सा मिल्क पॉडर भी मिलाओंगे जिससे टेस्ट बहुत अच्छा आता है अगर आप खुआ वाला खाते हैं वह पसंद है तो आप खोया करी दाल सकते हैं उसमें यहिंः इसी स्टेज वे और वस अभी से हम अलग निकाल के रख लेंगे ठंडा होने देंगे और यहां पे मैं ले रही हूँ मैदा उसमें मैं मिला रही हूँ ओनियन सीड्स और मोयन के लिए मैं यहां पे घी डाल रही हूँ आप रिफाइन डाल सकते हैं घी डाल सकते हैं या फिर डाल डा अगर खाते हैं तो वो भी डाल सकते हैं जो डालने का मर्जी हो आपकी और इसे अच्छे से बिल्कुल गून लेंगे अच्छे से मसल मसल के गूनेंगे ताकि हमारा गुजिया का जो ऊपर का कोटिंग हो वो बिल्कुल खस्ता बने बिल्कुल सॉफ्ट बने यह हमारा दो तैयार हो गया है अच्छे से अब हम इस के चोटे चोटे पेरे बनाएंगे और गुजिया का मोल्ड में रखके गुजिया का सेप देंगे तो यह हम ऐसे मैं बना ली हूँ थोड़ा जल्दवाजी में बना ली हूँ तो मैं बस गोल ऐसे ही करती हूँ क्रैक भी जाता है वह बेलते टाइम ठीक हो जाता है तो पहले फटा-फट गोल-गोल बना ली हूँ मैं उसके बाद आब मैं बनाओंगी तो इसे पहले बेल लेंगे चोटे-चोटे पेरे बनाएंगे और इसे बेल लेंगे ना जादा पतला ना जादा मोटा थोड़ा सा ठीक ही रहेगा इसका यह देखो बस यह हो गया और अब मैं इसे मोल्ड में रखके गुजिया बनाओंगी मोल्ड में इस तरह से रख देंगे और इसके बीच में सूजी फील करेंगे इस तरह से यह देखो इस तरह से फील करके बस अब इसे बन कर देंगे थोड़ा सा मैं साइड में पानी लगा रही हूँ ताकि हमारा गुजिया खुले नहीं तो तेल में ये fry होते ताइम अगर खुल जाता है तो सारा तेल भी बरबाद हो जाता है क्योंकि सारा mixture तेल में mix हो जाता है वो ना हो इसके लिए मैं थोड़ा पानी लगाके से बंद करती हूं आप मैदे की सैलरी भी बना सकते हैं बढ़ ये पानी से भी इसली बंद हो जाता है वो फिर खुलता नहीं ये चिपक जाता है अच्छे से ये तो खुलने का जहन्जट नहीं होता ये हमारा गुजिया तैयार है ये इस तरह मैं बनाऊंगी मोल से और अब मैं हाथों से बना के दिखाती हूँ ये इस तरह पहले रख लेंगे और इसे पलट देंगे उपर से इसमें भी मैं पानी लगा दूँगी किनारे पे ताकि ये अच्छे से चिपक जाए चारो तरब और फिर इस ऐसे पलट देंगे पिर हाथों से इसे प्रेस कर देंगे फिंगर से ऐसे प्रेस करने के बाद अब थोड़ा किनारे इसका अच्छे से बंद हो इसके लिए मैं एक फॉक लूँगी और इस तरह ऐसे प्रेस करके दोनों साइड से इसे बंद कर देंगे ताकि ये खुले नहीं और यह हमारा गुजिया मैं दूसरे साइड से भी करूंगी बन और यह हमारा गुजिया तयार है दोनों ही जटपट से बन जाता है और बस इसी तरह सारे गुजिया को तयार कर लेंगे और इसे तल लेंगे यह हमारा गुजिया तयार है इसी तरह मैं सारे गुजिया को रेडि कर ली हूँ और अब तेल को मीडियम हीट ओईल गरम करेंगे ना जादा गरम होना चाहिए ना जादा ठंडा होना चाहिए और फिर एक एक करके जितना आप एक वार में तल सको उतना डाल के तल लेंगे ये हमारा गुजिया तयार है इसे आप ऐसे भी बना के रख सकते हैं ये महिनों तक खराब नहीं होते और आप लाइट भूक में या फिर ऐसे स्नैक्स में भी ऐसे खा सकते हैं बच्चे के लिए भी बहुत अच्छा है बच्चे को बहुत पसंद भी आते हैं बीच वीच में छोटी छोटी भूक मिटाने के लिए ये बहुत अच्छा स्नैक्स है healthy है और enjoy करें वीडियो पसंद आए तो like, comment and share करना ना भूलें thanks for watching ये हमारा गुजिया तयार है ये देखो बस एक golden color आगया अब हम इसको निकाल लेंगे यहां से और इसी तरह हम अपने सारे गुजिया को तयार कर लेंगे तो ये होली का एक item तो हमारा तयार है बट मैं इसे पोश्ट नहीं कर पाई और होली के बाद कर रही हूँ ये देखो और आप अगर इसे थोड़ा और मीथा बनाना चाहते हो तो इसे चासनी में भी deep कर सकते हैं लेकिन उतना मीथा ज्यादा अच्छा नहीं लगता इसलिए मैं ऐसे ही खाऊंगी इसे थैंक यू थैंक्स पूर वाचिंग